Hello friends, cook with passion में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके साथ एक अलग तरह की वीडियो लेके आई हूँ। दोस्तों आज मैं आपके साथ microwave के बेसिक यूज़ के बारे में बात करूँगी। दोस्तों ये वीडियो बेसिकली उन लोगों के लिए है जिनको microwave की ज़्यादा नॉलेज नहीं है, तो आज मैं उनके साथ इसी के बारे में बात करूंगी। तो उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए अब वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों ये मेरा एल जी का इक्कीस लीटर का microwave है। दोस्तों ये एक convection microwave है जो कि तीन तरह से काम करता है। दोस्तों इसमें चौवालीस ऑटो कुक मेन्यूज़ हैं, यानी कि इसमें चवालीस ऐसी रेसिपीज़ दी गई हैं जिनको कि हम ऑटोमेटिकली बना सकते हैं। सिर्फ हमें उनका वेट इसमें मेंशन करना होता है, बाकी सारा प्रोसेस microwave खुद करता है। तो ये इसका एक ख़ास जो एडवांटेज है इस microwave का। तो उसके बाद दोस्तों ये इसका पैनल है और मैं आपको इसको खोल करके दिखा देती हूँ जो जो इसके अंदर चीज़ है। तो दोस्तों ये microwave जो है वैसे तीन तरह से काम करता है। तो बेसिकली हर microwave में दोस्तों इस तरह का एक प्लेट ट्रे हम इसको कह सकते हैं, एक बोरोसिल की ट्रे होती है और साथ साथ ये एक रोलिंग रिंग होता है जो कि इस ट्रे को घुमाने में हमारी हेल्प करता है। यानी कि जब भी कोई रेसिपी या डिश इसमें पकती है तो वो इस ट्रे के ऊपर रोटेट होती है और कुक होती है। तो दोस्तों इसके साथ साथ हमें ये कुछ चीज़ें मिली हैं। ये दो वायर रैक्स हैं, एक लो और एक हाई वायर रैक है। दोस्तों इन दोनों वायर रैक्स को हम ग्रिल और कन्वेक्शन मोड पर यूज़ कर सकते हैं। माइक्रोवेव you mode पर दोस्तों इनका इस्तेमाल नहीं होता, बेसिकली ग्रिल वगैरह करने में हम इसको इस्तेमाल करते हैं। उसके साथ साथ दोस्तों इस तरह के बाउल्स भी हमें microwave के साथ ही आते हैं और ये मेरी इडली ट्रे भी इसके साथ आई हुई है जिसमें कि हम इडली इसमें ही बना सकते हैं। इन बाउल्स को दोस्तों हम ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, प्री हीट या ऐसे भी वार्म करने में या कुछ भी कुक करने में। तो उसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको इसका पैनल दिखा देती हूँ। ये इसका की पैड पैनल है, ये प्रॉपर दोस्तों टच पैड है। इसको इसमें कुछ ऑटो मेन्यूज़ हैं जैसे कि हेल्थ प्लस है, इसमें सूप है, कॉन्टिनेंटल है दोस्तों, इंडियन क्यूजीन है, स्वीट कॉर्नर है, चटपट कॉर्नर है। ये इसमें कुछ इनबिल्ड यानी कि रेसिपीज़ हैं जिनमें हमें सिर्फ इनका वेट हमें मेंशन करना है कि सौ ग्राम चीज़ है, दो सौ ग्राम है, और सिर्फ हमें ये वेट डाल करके स्टार्ट बटन प्रेस करना है तो ऑटोमेटिकली microwave उस डिश को कुक करता है।
उसके साथ साथ दोस्तों मैं आपको इसके कुछ और बटन्स के बारे में बता देती हूँ। दोस्तों इसमें काफ़ी कुछ है जो कि बहुत ही यूज़फुल है। माइक्रोवेव हर घर में होना चाहिए। दोस्तों इसमें हम कोई भी चीज़ ग्रिल कर सकते हैं, माइक्रो कर सकते हैं, कन्वेक्शन मोड पर इसको हम यूज़ कर सकते हैं। ग्रिल मोड पर दोस्तों हम पिज़्ज़ा बना सकते हैं, कुछ भी ग्रिल कर सकते हैं, टिक्कास बना सकते हैं। कन्वेक्शन मोड पे भी दोस्तों हम इसको प्री हीट करके यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि केक या कुछ भी बेक करने के लिए हमें माइक्रोवेव को या ओ टी जी को हमें प्री हीट करना पड़ता है, तो हम इसमें और इसको प्री हीट कर सकते हैं। कॉम्बिनेशन मोड है, कॉम्बिनेशन मोड्स पे हम इसको यूज़ कर सकते हैं। और इसमें दोस्तों ये इसके टाइमर्स हैं कि हमें दस सेकंड के लिए चाहिए इसको चलाना की ज़रूरत है, या एक मिनट के लिए या दस मिनट के लिए, अपने यूज़ के हिसाब से हम टाइमिंग सेट करते हैं। यहाँ पे हम इसका टेम्परेचर सेट करते हैं दोस्तों प्लस या माइनस से कि हमें कितने डिग्री पर कुछ कुक करना है, एक सौ अस्सी डिग्री, एक सौ नब्बे, एक सौ साठ, कम या ज़्यादा हम प्लस या माइनस से कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ इसका नीचे स्टॉप और स्टार्ट बटन है, जिससे कि हम माइक्रोवेव को स्टॉप करते हैं या चलाते हैं। स्टार्ट बटन से दोस्तों हम इसको बेसिकली थर्टी सेकंड्स के लिए चला कर कर हम इसको, जैसे कुछ बटर हमें मेल्ट करना है या कोई चीज़ को हमें सिर्फ गरम करना है हल्का सा, तो सिर्फ हम चीज़ को बीच में रख करके सिर्फ स्टार्ट बटन प्रेस करेंगे। तो दोस्तों ये कुछ बेसिक से यूज़ हैं, मैंने आपको इनके कुछ बेसिक सी बातें बताई हैं माइक्रोवेव की, जो कि बहुत ही ज़रूरी है हर एक बंदे को जानना जिसके घर में माइक्रोवेव है। तो इससे रिलेटेड दोस्तों और भी वीडियोस मैं बनाऊंगी जिससे जिसमें मैं आपसे शेयर करूंगी कि माइक्रोवेव मोड या कन्वेक्शन मोड या ग्रिल मोड को हम कैसे इस्तेमाल करते हैं, माइक्रोवेव को हम प्री हीट कैसे करते हैं। बेकिंग से रिलेटेड आपसे मैं बातें शेयर करूंगी। आगे इस तरह की मैं नॉलेज से भरी हुई वीडियोस दोस्तों बनाती रहूँगी। तो उम्मीद है आज की आपको वीडियो ये मेरी पसंद आई होगी, तो लाइक का बटन ज़रूर प्रेस करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद।